हेलो एवरीवन, आप सभी स्क्रीन पर करेले देख रहे हैं ना? हाँ जी, आज मैं भरवा करेले की सब्ज़ी बना रही हूँ और मैं इसमें लहसुन प्याज का भी यूज़ नहीं करूँगी, जैन स्टाइल में बना रही हूँ और इसके जो बाहर का आउटर शेल है उसको भी मैं वेस्ट नहीं करूँगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर लास्ट तक देखें और ट्राई करें। मैं गारंटी दे रही हूँ कि आपके करेले कड़वे नहीं लगेंगे और बहुत टेस्टी बनेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने करेलों को अच्छी तरह से धोकर, बहुत अच्छे से गर्म पानी से धोकर साफ़ कर लिया था मैंने। उसके बाद मैंने इसके आउटर शेल को अलग से निकाल कर रख लिया है एक बोल में, और जो उसका जो अंदर के सीड्स वाला पोर्शन था उसे भी उसमें ऐड कर दिया है मैंने बीच में से कट करके, ताकि मैं स्टफिंग भरें तो मसाला निकले नहीं। तो मैंने सिर्फ एक तरफ से ही इसको चीरा लगाया है, बाकी मैंने राउंड शेप में इसको रहने दिया है। ऐसे करके सारे करेले मैंने साफ़ कर लिए हैं और सारे सीड्स को और उसके आउटर शेल के जो छिक्कल होते हैं उनको भी निकाल कर अलग कर दिया है मैंने। अब एक बोल में लगभग आधा ग्लास या एक ग्लास जितना भी आपके करेले अच्छी तरह से इसमें डूब जाएं उतना पानी लेना है और एक बड़ा चम्मच मैंने एक टेबल स्पून सॉल्ट लिया है और उसको अच्छी तरह से पानी में डिज़ोल्व कर दिया है। और अब मैंने करेले इसमें लगभग आधे घंटे के लिए मैं इसमें सोक कर कर रख दूँगी ढक कर। नमक के पानी में करेले जब हम सोक करके रखते हैं तो जो इसका जो ज़्यादा जो बिटर पोर्शन होता है ना, वो इसमें नमक में उसकी कंसिस्टेंसी आराम से ईजिली एडजस्ट हो जाती है। इसीलिए मैं इसको आधे घंटे के लिए इसमें रख रही हूँ। और जब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं, मसाले के लिए सबसे पहले तो मैंने जो इसके सीड्स और जो छिकल निकाल के रखे थे उनको मैं ग्राइंडर में पीस कर पेस्ट बनाकर अलग रख रही हूँ। आपको लगेगा कि ये बिना छिकल के भी छिकल भी नहीं निकाल रही है तो बिना उसके कैसे ये कड़वे लग, नहीं लगेंगे, लेकिन आप प्लीज़ इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। मैंने लगभग दो हरी मिर्च है और एक बड़ा अदरक का टुकड़ा मैंने इसमें ऐड कर दिया है और साथ में एक बड़ा टमाटर भी ऐड किया है मैंने। आप इस इसको भी ज़रूर ऐड कीजिए। बाद में जब हम स्टफिंग तैयार करेंगे तो सब कुछ बहुत अच्छा टेंगी सा फ्लेवर देगा और बहुत टेस्टी लगेगा। अब मैंने सरसों का तेल लिया, मैं करेले सरसों के तेल में बनाती हूँ। आप जो भी तेल आपके यहाँ जो यूज़ होता है या जो भी पसंद होता है आप उसे उससे भी बना सकते हैं। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि सरसों का तेल ही यूज़ करना है। एक टेबल स्पून सरसों का तेल लिया था मैंने, उसमें जीरा लिया है, सौंफ लिया। सौंफ लेने के बाद मैंने इसमें धनिया पाउडर भी ऐड किया है। धनिया पाउडर लेंगे, हल्दी पाउडर लेंगे, थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है इसमें। और सभी जो भी कुकिंग मैं कर रही हूँ बिल्कुल स्लो फ्लेम पे कर रही हूँ। जी हाँ, ये वाइट तिल है, सफ़ेद तिल है। मैं अधिकतर सब्जियों में सफ़ेद तिल का यूज़ ज़रूर करती हूँ, अगर आप मेरे मोस्टली वीडियो देखते हैं तो। एक तो ये टेस्ट भी बहुत अच्छा देती है और हेल्दी भी बहुत होती है, बच्चों के हेल्थ के लिए या बड़ों के हेल्थ के लिए, सभी के लिए बहुत अच्छी होती है तिल। अब मैंने जो पेस्ट तैयार किया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर मैं जलाते हुए इसे कुक कर रही हूँ।
जब ये पेस्ट अच्छी तरह से बिल्कुल कढ़ाई छोड़ने लग जाएगा तब ये बनकर तैयार होगा। तो लगभग पाँच से सात मिनट लग जाते हैं इसको बनाने में। और मैंने इसमें हल्का सा नमक भी ऐड कर दिया है। नमक तो करेले में वैसे भी आपको पता है दो दो तीन तीन बार यूज़ हो जाता है। तो करेले को मैं अच्छी तरह से पकने के बाद जो इसका पेस्ट था मैंने इसको चलाकर देखिए, ये देखिए बहुत अच्छे से कढ़ाई छोड़ रहे हैं। अब मैं इसमें लास्ट में आधी चम्मच शक्कर ऐड कर रही हूँ, शुगर। आप चाहें तो इसकी जगह पर गुड़ या मिश्री का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और बेसन, मेरे यहाँ भुंजा हुआ बेसन मैं अधिकतर तैयार रखती हूँ। आप भी इसको करने के पहले इस चीज़ की तैयारी ज़रूर कर लें। मैंने भुंजा हुआ बेसन ऐड किया है और एक बड़ा नींबू का रस ऐड किया है। अगर आपके पास बड़ा नींबू का रस नहीं है तो आप इसमें one and one point five नींबू भी यूज़ कर सकते हैं। नींबू का रस कंपलसरी है। आप चाहें तो इसमें इमली का पानी या अमचूर भी ऐड कर सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से चलाएंगे, मिलाएंगे मसाले और बेसन को। और अब मैंने इसको साइड में ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब देखिए हमारे करेले भी तैयार हो गए हैं, आधा घंटा लगभग हो गया है इन्हें। मैंने और अच्छी तरह से हाथ से रब करके धो रही हूँ और एक बोल में अलग से निकाल रही हूँ। इसके बाद भी मैं लगभग एक या दो पानी से फिर से इसको अच्छी तरह से धो लूँगी। पानी, ठंडे पानी से नॉर्मली अच्छे से धुलने के बाद क्या होगा कि और जिसमें थोड़ा बहुत जो नमक की वजह से आउटर सेल में इसका कड़वापन आ गया था वो भी निकल जाएगा। अब मैं इसमें हरा धनिया ऐड किया है मैंने स्टफिंग में, बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरह से मसाले में मिलाएंगे और हमारे करेले में स्टफिंग कर देंगे हम। ये देखिए सारे मसाले जो हैं वो बहुत, आप अलग से इस मसाले को भी टेस्ट करके देख सकते हैं। ये बहुत अच्छा टेस्टी सब्जी लगती है खाने में, लेकिन मैं अभी इसको स्टफ़ कर रही हूँ। और इसमें आलू प्याज लहसुन का भी यूज़ नहीं किया है मैंने, तो ये इसलिए जैन स्टाइल में बन रहे हैं भरमा करेले। जैनों में अधिकतर आपने सुना ही होगा कि आलू प्याज लहसुन का यूज़ नहीं होता है। ये देखिए, और थोड़े थोड़े से मैंने हाथ से दबा के अच्छी तरह से फिल कर दिए मसाले, ताकि मसाला ख़त्म हो जाए और अच्छे से करेले करेले में अंदर तक फिल हो जाए। अब मैं फिर से एक टेबल स्पून सरसों का तेल लिया है मैंने, और अब इसमें करेले मैंने धीरे धीरे कर कर तेल में मैंने करेले छोड़ दिए हैं। दिखने में ही कितने सुंदर लग रहे हैं, और जब ये सिक जाएंगे, क्रिस्प हो जाएंगे ना, तब एक ऐसा लगेगा कि अब बस रुका नहीं जा रहा है। आप एक पराठा लीजिए और इन करेलों को ज़रूर टेस्ट कीजिए। मैंने फिर इसमें आधा चम्मच नमक ऐड किया है और करेले को अब मुझे ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने फ्राई पैन फैला हुआ इसलिए लिया था कि मैं इसे ईजिली हाथ से हिलाकर ऊपर नीचे पलटा सकती हूँ। अब मैंने ढककर पाँच से सात मिनट के लिए रख दिया है ताकि इसका जो आउटर सेल है वो भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। फिर मैं इसको लगातार चलाऊंगी, ऊपर नीचे करना है, चारों तरफ से इसको धीरे धीरे चलाते हुए हम इसे क्रिस्प कर लेंगे। ये देखिए मसाला सिकने लग गया है और अब पलटाकर मैंने फिर से इसको ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया है। पाँच से सात मिनट बाद देखिए आप कितने सुंदर कुरकुरे करेले बनकर तैयार हो गए हैं और कितने टेस्टी हैं। टेस्टी तो मैं बोल रही हूँ क्योंकि मैंने इसको बनाया भी है और टेस्ट भी कर रही हूँ। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें।
और पूरा वीडियो लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू. और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। लास्ट में हरा धनिया ज़रूर ऐड करें। Thank you.